अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को टेंथ क्लास के उर्दू के दरख्शा के किताब से चैप्टर नंबर 26 पढ़ाने जा रही हूँ, जिसका नाम है jazba e ishq। देखिए, ये चैप्टर एक मसनवी है। मसनवी किसे कहते हैं मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुकी हूँ। अगर आप लोग मेरा वीडियो सीक्वेंस में देखते आ रहे हैं तो आप लोग को मालूम होगा और आप लोग जानते भी होंगे, ठीक है, कि मसनवी किसे कहते हैं। अगर आप लोग नहीं जानते हैं तो मेरा प्रीवियस वीडियो देख सकते हैं, जिसमें मैं आप लोगों को बताई हूँ, पूरा चर्चा की हूँ मसनवी पर कि मसनवी किसे कहते हैं, ये सारी चीज़ें बताई हूँ। तो अगर आप लोग नहीं जानते हैं तो जाकर देख लीजिए, ठीक। यहाँ पर हम लोग चैप्टर के चैप्टर को समझेंगे और इस चैप्टर के जो मुसन्निफ़ है, लेखक, उनके बारे में जानेंगे, ठीक है। तो ये जो चैप्टर है जो कि एक मसनवी है, आप लोगों को पूरा का पूरा मसनवी नहीं पढ़ना है, इस मसनवी का एक इक़्तिबास यानी कि टुकड़ा पढ़ना है, एक हिस्सा पढ़ना है। जैसे कि मान लीजिए jazba e ishq नाम का ये जो चैप्टर है ये पूरा मान लीजिए फ़िल्म है और पूरा फिल्म आप लोगों को नहीं देखना है, सिर्फ उसका एक छोटा सा क्लिप, टुकड़ा देख लेना है, ठीक है। तो सबसे पहले ये जान लीजिए कि इस चैप्टर के लेखक कौन है। देखिए, jazba e ishq नाम के इस चैप्टर के मुसन्निफ़ यानी कि लेखक का नाम है gulam hamdani mashafi, ठीक है। क्या नाम है? gulam hamdani mashafi। तो सबसे पहले इनके बारे में जानिए। इनकी पैदाइश की बात कर लें तो इनकी पैदाइश हुई थी 1748 ईस्वी को, यानी कि 1748, ठीक है, और यूपी के अमरोहिया में, ठीक है, यूपी के अमरोहा में ये पैदा हुए थे। आगे बढ़िए, इब्तदाई तालीम अमरोहिया में ही हुई थी, जो मतलब शुरुआती शिक्षा थी, पढ़ने लिखने का जो शुरुआती शिक्षा वो वो अमरोहिया में इन्होंने हासिल की। और उसके बाद से ये कई जगह गए, लखनऊ गए, दिल्ली गए, मतलब कई जगह गए थे कुछ काम की वजह से। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ और मैं बता दूँ, गुलाम हमदानी के जो पिताजी थे वो अकबरपुर के रहने वाले थे, ठीक है, जो कि अमरोही के आसपास ही है, ठीक है। तो फ़िलहाल gulam hamdani mashafi यूपी के अमरोहिया में पैदा हुए और उनकी शुरुआती शिक्षा जो थी वो अमरोहिया में ही हुई, ठीक है। और उर्दू फ़ारसी के अलावा अरबी पर महारत हासिल थी। गुलाम हमदानी जो है ना, उर्दू फ़ारसी तो जानते ही थे, ठीक है, लेकिन उसके अलावा वो अरबी भी जानते थे, उन पर उस पर भी महारत हासिल थी। उसके आगे बढ़िए, गज़लें और कई मसनवियाँ भी लिखे। गज़लें और मसनवियाँ यानी कि मसनवी भी इन्होंने लिखा है और उसी में का तो एक मसनवी आप लोग को पढ़ना है, jazba e ishq, ठीक है। आगे बढ़िए, इनके शागिर्द हैं गुलाम हमदानी के स्टूडेंट का नाम देखिए मैं यहाँ पर लिख दी हूँ, कुछ स्टूडेंट का भी नाम दिया है। तो देखिए, gulam hamdani mashafi के कुछ स्टूडेंट का नाम है मीर ज़मीर, मीर खालिक, आतिश लखनवी और असीर। ये जितने भी है ना वगैरह वगैरह इनके ढेर सारे स्टूडेंट हुआ करते थे, ठीक। और इनके भी जो स्टूडेंट थे ना वो भी एक तरह से राइटर ही बने, लेखक ही बने, क्योंकि gulam hamdani mashafi ये तो खुद क्या थे, एक लेखक थे, राइटर थे, और इनके भी जो स्टूडेंट थे वो भी एक तरह से लेखक ही बने थे, ठीक है।
और इनकी कुछ इश्किया मसनवी भी हैं, ठीक है, मसनवी जो इश्किया टाइप की हो, ठीक है, तो उसका नाम है बहरुल मोहब्बत। ये जो इश्किया मसनवी है बहुत ज़्यादा फेमस हुआ, ठीक है। और बाकी इन्होंने ढेर सारी मसनवियाँ लिखी है। देखिए दूसरी मसनवी भी मैं लिख दी हूँ यहाँ पर, जैसे कि सर्दी, ये भी मसनवी है, अजवाइन, गरीब खाना मसफ़ी, मोदी खाना, खटमल नामा, ये सब क्या है, ये सब gulam hamdani की लिखी हुई मसनवी है। और इश्किया मसनवी, इश्किया मसनवी क्या का क्या नाम है, बहरुल मोहब्बत, ठीक है। ये मत भूलिएगा, एग्ज़ाम में अगर क्वेश्चन पूछ दे ऑब्जेक्टिव में तो आप लोग टिक लगा कर आइएगा। पूछ सकते हैं कि gulam hamdani mashafi कि इश्किया मसनवी का क्या नाम है, और ऑप्शन में दिया रहेगा बहरुल मोहब्बत, तो आप लोग टिक कर सकते हैं आसानी से। आगे बढ़िए, इनके इंतकाल हो गई थी, आ, मतलब gulam hamdani mashafi का इंतकाल हो गया था 1824 ईस्वी को, ठीक है। तो ये हो गया इनके बारे में कुछ डिटेल्स जो आप लोगों को याद रखना है, ठीक। अब चलिए मैं आप लोगों को इस jazba e ishq नाम के मसनवी में जो भी कहानी बताई गई है ना, वो मैं आप लोगों को बताती हूँ बिना किताब देखे, क्योंकि आपके भी टाइम को इम्पोर्टेंट समझते हुए और मैं अपने भी टाइम को इम्पोर्टेंट समझते हुए डायरेक्ट ज़ुबानी ही बता दे रही हूँ, ठीक है। उस तरह बहुत ही लंबा है ये मसनवी, छोटा ही है, टुकड़ा ही है, बट लंबा है। तो देखिए इस मसनवी में जो है ना एक लड़के के बारे में बताया गया है। वो लड़का बहुत ही जवान और हसीन रहता है, वो दिल्ली का रहता है और उसका मतलब चाल ढाल शान शौकत सब साहबों वाला रहता है, यानी कि जिस तरह बड़े लोग रहते हैं, बड़े बड़े कैटेगरी के लोग, उस तरह उसका मतलब चाल ढाल शान वगैरह रहता है। और लेकिन वो जो लड़का रहता है ना, वो हमेशा इश्क का भूखा रहता है, इश्क में वो बेचैन रहता है, बेताब रहता है, ठीक है ना। और उसके अलावा जो है ना उसकी शादी भी हो गई रहती है। क्यों? देखिए वो इश्क में क्यों मतलब इतना डूबा रहता है, इश्क के गम में इसलिए डूबा रहता है क्योंकि उसकी जो बीवी रहती है ना वो बहुत ज़्यादा खूबसूरत रहती है, इतना खूबसूरत कि उस दुनिया में कोई उसके जैसा खूबसूरत हो ही नहीं सकता, ठीक है। उसके घर वालों भी, जो उस लड़के के जितने भी घर वाले थे, घर वाले भी कुछ हीरे से कम नहीं थे, बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट देते थे, ठीक है। और उसकी बीवी अगर बाज़ार में जाती ना तो सभी लोग मतलब बाज़ार के सभी लोग देखकर दंग रह जाते, इतना खूबसूरत वो थी, ठीक है। और उसी की इश्क में, उसी की मोहब्बत में, अपनी बीवी की मोहब्बत में ही ना ये बेचारा लड़का जो है हमेशा पागल हुआ रहता था, ठीक है, हमेशा इश्क के गम में डूबा ही रहता था। ऐसा लगता था कि ये अपने आंसू के मतलब आंसू बहाने की वजह से एक तालाब क्रिएट कर सकता है, ठीक है। तो जब भी ये मतलब लड़का जो है अपनी बीवी को छोड़कर घर से बाहर कोई सामान मतलब कोई काम से जाता, जैसे ही घर से दो कदम बाहर निकलता तो फिर उससे रहा नहीं जाता, फिर वापस अपने बीवी के पास आकर सिर्फ उसका मुंह ताकते रहता था। इतना ज़्यादा वो खूबसूरत थी, हमेशा दिन भर रात भर जो है ना ये अपनी बीवी का मुंह ताकता रहता था। लड़की को कोई भी काम नहीं करने देता था, कोई भी यहाँ तक कि टेंशन भी नहीं लेने देता था, हमेशा दिन भर गुड़िए की तरह बैठा कर रखता था। और वो जो लड़की है कभी हंसती कभी रोती, कभी खुश होती कभी ना खुश होती, ठीक है ना। मतलब ये दोनों एक दूसरे को बहुत ज़्यादा चाहते थे और दोनों की इश्क को देखकर जो है ना मौत भी हंस रही थी कि अच्छा रुको रुको। और एक दिन हुआ ये कि वो लड़की जो है ना बहुत तेज़ बीमार पड़ गई, बिस्तर पर गिर पड़ी और उसका बहुत तेज़ तबीयत ख़राब हो गया, ठीक है ना। अब सभी आस पड़ोस के लोग आए, उसकी माँ बहनें भी आई। कुछ लोग बोल रहे थे कि नहीं इस लड़की को जो है ना दिल की बीमारी हो गई है, कुछ लोग बोल रहे हैं नहीं इस मतलब इतनी ज़्यादा खूबसूरत है इसीलिए इसको नज़र लग गई है। लेकिन बात वो नहीं थी, बात ये थी कि वो लड़की जब कोई काम ही नहीं करेगी, दिन भर चुपचाप गुड़िए की तरह बैठी रहेगी तो उसके शरीर में बीमारी तो होगा। और यही हाल हुआ था उस लड़की के साथ। उसके शरीर में तरह तरह की बीमारियां हो गई थी क्योंकि वो दिन भर बैठी रहती थी, कोई भी काम तो करना नहीं है। और नतीजा ये हुआ कि वो लड़की एक दिन इंतकाल कर गई, यानी कि मर गई। तो यही होता है जब आप कोई भी काम नहीं करते हैं, दिन भर बैठे रहते हैं, ठीक है ना, आलस आलसी की तरह, तो शरीर में तरह तरह की बीमारियां होती है। तो यहाँ पर आप लोग सावधान रहें और सतर्क रहें। भले ही आप लोग के पास कोई भी काम ना हो, लेकिन आप अपने आप को कोई ना कोई काम में बिज़ी रखें। उससे होगा ये कि जो भी आप खाना खाते हो वो उससे जो एनर्जी मिलती है वो खपत होती है, आप कहीं ना कहीं यूज़ करते हैं, ठीक है ना। वही एनर्जी को जब आप कहीं यूज़ नहीं करते हैं तभी आप लोगों के शरीर के अंदर बीमारी होती है। मान लीजिए दिन भर खाते रहें, ठूसते रहें, ठूसते रहें और उससे जो एनर्जी मिल रही है उसका कहीं यूज़ ही नहीं कर रहे हैं, दिन भर खा रहे हैं, दिन भर पटा रहे हैं, यानी कि सो ही रह रहे हैं, आलसी की तरह बैठे ही रह रहे हैं, तो उस जो भी आप खा रहे हैं उससे जो एनर्जी मिल रही है उसका कहीं यूज़ नहीं हो रहा है, कहीं खपत नहीं हो रहा है, और फिर नेक्स्ट टाइम भी खा ले रहे हैं, फिर नेक्स्ट टाइम भी खा ले रहे हैं, ठीक है। तो इससे शरीर में बीमारी होती है। लेकिन हाँ, वहीं पर खाने के बाद जो आपके पास एनर्जी आ रही है, जो ऊर्जा आ रही है, उसका खपत कर रहे हैं कोई मेहनत वाला काम करके, ठीक है ना। तो फिर आप खाने के बाद जो मेहनत वाला काम कर रहे हैं, मतलब जो एनर्जी मिल रही है, तो वो एनर्जी खपत हो जा रही है। फिर आप दोबारा नेक्स्ट टाइम खाएंगे तो फिर उससे एनर्जी मिलेंगी, फिर आप कोई काम करेंगे तो फिर उसमें एनर्जी खपत हो जाएगी। तो इस तरह एनर्जी का आना और फिर उसका यूज़ हो जाना, इस तरह शरीर का जो है ना बैलेंस बना रहता है, मतलब संतुलन बना रहता है। तो इससे किसी भी तरह की बीमारी नहीं होती है। और वही इंसान दिन भर खाते रहे और दिन भर सोए रहे, पटाए रहे, ठीक है ना, बैठे रहे, तो उसमें तरह तरह की बीमारियां होती हैं, ठीक है ना। अगर आप लोग ऐसा करते हैं तो आप लोगों का भी हाल इसी लड़की की तरह होगा। एक दिन टाई बोल गई ना, दिन भर हमेशा गुड़िया की तरह बैठी रह रही थी, उसका हस्बैंड जो है हमेशा मतलब कोई भी काम करने नहीं देता था, और नतीजा हुआ उसके शरीर में बीमारी हो गई और टाइम बोल गई, यानी इंतकाल कर गई, ठीक है। तो इस तरह आप लोग नहीं कीजिएगा, इस बात से आप लोग सावधान रहिएगा, सतर्क रहिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो है ना ये मसनवी कंप्लीट होता है, वो लड़की का इंतकाल हो जाता है, बस यहीं तक आप लोग के बुक में बताया गया है। इसके आगे की भी कहानी है, लेकिन उसको जानने के लिए आप लोग को jazba e ishq नाम का ये पूरा मसनवी पढ़ना होगा।
आप लोग सिर्फ ट्रेलर ना पढ़ें, एक तरह से टुकड़ा पढ़ें, ठीक है ना। इसके आगे की भी कहानी जो कि jazba e ishq नाम के पूरे मसनवी में है, ठीक है। तो इतना ही कहानी आप लोगों के टेंथ क्लास के बुक में दिया गया था। कोई भी कंफ्यूजन हो इस चैप्टर से रिलेटेड आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोगों को जो कुछ भी समझाई अगर समझ में आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और सबसे ज़्यादा आप लोगों को शेयर करना है अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास, जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर कीजिए। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और सब्सक्राइब कर लेने के बाद बेल आइकन यानी कि घंटी वगैरह दबा लीजिएगा, ऑल का ऑप्शन क्लिक कर लीजिएगा। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचेगा, ठीक। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।